हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए pick a card reading. इस बारी की pick a card reading का टॉपिक है have you met the one. तो अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं या फिर आपकी सिर्फ दोस्ती है, फ्रेंडशिप है, या अदरवाइज़ भी आपके मन में ये थॉट आ रहा है कि अभी तक आप अपने फ्यूचर स्पाउस से मिले हैं या नहीं मिले हैं, अभी तक आपकी आपके soulmate से मुलाकात हुई है या नहीं हुई है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और अपने इसी सवाल के जवाब को जानने के लिए आपने इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल सिलेक्शन के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is birth month. तो सबसे पहले हम इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखते हैं। पाइल वन में हमारे पास White Crystal है, पाइल टू में हमारे पास बेज एंड ब्राउन कलर की कैंडल है, पाइल थ्री में हमारे पास Genie का लैम्प है। तो अगर आप इंट्यूटिव मेथड से पाइल को चूज़ करना चाहते हैं, आपने आंखें बंद करनी है, अपने soulmate फ्यूचर स्पाउस के बारे में सोचना है और जैसे ही आप आंखें खोलते हैं, जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, सबसे पहले दिखता है, आपने बिना सोचे समझे उसको चूज़ कर लेना है, क्योंकि अगर आप लॉजिक लगाएंगे तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो फिर से कहूँगी कि बिना लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज करते हुए जो पाइल आपको सबसे पहले दिखता है, जो ऑप्शन आपको सबसे पहले दिखता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। और अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो आप बर्थ मंथ के हिसाब से भी पाइल को चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी एक मंथ में होता है, आपके लिए पाइल वन है। और अगर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए पाइल टू है। और अगर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए पाइल थ्री है। I hope कि आपने पाइल को चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. ये एक टाइमलेस रीडिंग है। जब भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। अगर आपने पाइल वन यानी कि White Crystal को चूज़ किया है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन की कार्ड्स क्या कहते हैं। Have you met them, यानी कि आप अपने फ्यूचर स्पाउस या फिर soulmate से मिल चुके हैं, आपकी मुलाकात हो चुकी है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम करंट सिचुएशन के बारे में जानेंगे और फिर हम देखेंगे कि इसी से ही रिलेटेड आगे क्या हो रहा है और अभी तक आप अपने फ्यूचर स्पाउस या फिर soulmate से मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो देखिए, फिलहाल के लिए यहाँ पर king of forces and king of roses मेरे पास दो कार्ड्स हैं और ये दोनों ही किसी इंसान के होने की बात करते हैं। अगर आप मेल हैं तो दो फीमेल्स हो सकती हैं, अगर आप फीमेल हैं तो दो मेल हो सकते हैं जिनके साथ अभी आप कनेक्टेड हैं। अब देखिए, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में दोनों के लिए ही फीलिंग्स हैं, दोनों के लिए ही आपके मन में love है। कुछ के लिए हो सकता है एक के लिए आपके मन में फीलिंग्स हैं और दूसरे जन आपको बहुत love करते हैं। तो देखिए, फिर से कहूँगी, सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे। कुछ के लिए आपके कोई फ्रेंड ही हो सकते हैं जो you know आपको हर टाइम पे समझाते रहते हैं, आपकी केयर करते हैं। एंड यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है पीछे यहाँ तो love रिलेशनशिप्स में आपके एक्सपीरियंसेस ठीक नहीं रहे, आपको उतना एक you know loyalty नहीं मिली, या फिर आपके पार्टनर उतने फेयर नहीं रहे, या सिचुएशन सर्कमस्टांसेस इतने फेयर नहीं रहे। और कुछ के लिए हो सकता है कि जिनको आप love करते हैं वो आपके साथ उतने लॉयल नहीं हैं, वो आपके साथ इतने फेयर नहीं हैं। एंड कहीं आप अनकंडीशनल love अपनी लाइफ में चाह रहे हैं, उस इंसान को ढूंढ रहे हैं जो आपको अनकंडीशनल तरीके से love कर पाएँ, क्योंकि आप सबसे बहुत ही अनकंडीशनल तरीके से love करते हैं। यहाँ पे love का कार्ड कहता है। और यहाँ पे आर्कएंजल माइकल का कार्ड कहता है कि शायद आप उस इंसान को ढूंढ रहे हैं जो बहुत करेजियस हैं, जो बहुत बोल्ड हैं, जो हर सिचुएशन में आपके लिए स्टैंड ले पाएँ, जो हर सिचुएशन में आपका साथ दे पाएँ। आर्कएंजल माइकल कहीं करेज, बोल्ड एनर्जीज को रिप्रेजेंट करते हैं। और हो सकता है कि पास्ट में जो भी इश्यूज आपके पार्टनर के साथ रहे या फिर करंट पार्टनर के साथ भी रह रहे हैं, कहीं आपके अंदर या तो उतना करेज नहीं है या फिर उनके अंदर उतना करेज नहीं है, उतना बोल्डली वो चीज़ों को नहीं डील कर पाते हैं, उतना बोल्डली स्टैंड नहीं ले पाते हैं। और यहाँ पे कॉफ़ी कप का कार्ड कहता है कि आप you know उनके साथ कनेक्टेड हैं, कहीं आप लोगों की बातचीत चल रही है, जो भी दो या फिर एक लोग आपके आपकी लाइफ में हैं। यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि शायद आपने पॉज लिया हुआ है, आप बहुत ज़्यादा श्योर होना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले। यहाँ पर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होते हैं, आप किसी के साथ भी आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं। और मेन आपका क्राइटेरिया यही है कि भाई सामने वाले के मन में आपके लिए अनकंडीशनल love होना चाहिए और वो वही इंसान होना चाहिए जिसके साथ आपकी मैरिज होगी या फिर जो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे या एक soulmate कनेक्शन आप महसूस करेंगे। तो देखिए, हम देखें कि आगे इसी से ही रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the chess game, the lightning bolt, और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि या तो you know आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं या फिर जिनके साथ अभी आप रिलेशनशिप में हैं वो थोड़ा सा आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली आपके साथ चल सकते हैं। और पीछे भी देखिए यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स के कार्ड में हमने देखा कि एक अनफेयर एनर्जीज आपने महसूस करी, एक्सपीरियंस करी हैं, कहीं you know आपको वो लॉयल्टी नहीं मिली। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ रिवर्स का कार्ड भी एक फ्रस्ट्रेशन, एक गुस्से की बात करता है। हो सकता है कि आप इस चीज़ को समझ पा रहे हैं और कहीं बहुत ज़्यादा एक गुस्सा आप महसूस कर रहे हैं। हो सकता है कि काफ़ी टाइम से आप अपने गुस्से को, अपनी फ्रस्ट्रेशन को सप्रेस कर रहे थे, आप बहुत लविंगली, बहुत कंपैशनेटली चीज़ों को डील कर रहे थे, लेकिन आगे चलकर आपका you know गुस्सा आपे से बाहर हो सकता है, बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो सकते हैं, अपनी इस फ्रस्ट्रेशन को आप कंटेन नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है काफ़ी इमेच्योर तरीके से आप चीज़ों को डील कर सकते हैं और अगर इन द प्रोसेस चीज़ें ख़राब होती हैं, आपके करंट पार्टनर के साथ रिलेशनशिप ख़त्म होता है, तो उसकी भी आपको परवाह नहीं है। और देखिए यहाँ पर द जजमेंट का कार्ड कहता है कि एंडिंग बिगनिंग्स होंगी। तो जिनके साथ भी अभी आप रिलेशनशिप में हैं, मुझे नहीं लगता कि इनके साथ आपका रिलेशनशिप आगे तक जाएगा या फिर ये आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे। एंड यहाँ पर संगा का कार्ड कहता है कि आप अपने फ्यूचर स्पाउस को किसी गैदरिंग में या फिर किसी अपनी ही कम्युनिटी के गेट टुगेदर में मिलते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर लव कॉल का कार्ड कहता है कि you know जिनसे भी आप मिलेंगे आपकी पहले उनसे बहुत एक बातें होंगी, कहीं बहुत मेंटल इमोशनल लेवल पे आप कनेक्ट करेंगे और उसके बाद फिर चीज़ें आगे बढ़ेंगी। तो आपके सवाल का अगर मैं जवाब दूं तो मुझे नहीं लगता कि अभी आप उनसे मिले हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैंने अभी आपसे कहा कि दो लोग हैं आपकी लाइफ में, एक तो जिनके लिए आप love महसूस करते हैं या फिर जिनके साथ आपका love रिलेशनशिप रहा है या है, और एक आपके दोस्त भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं, जो आपको हिम्मत दे रहे हैं, जो आपको you know एक करेज दे रहे हैं सिचुएशन से डील करने के लिए। और यहाँ पे कैसेट का कार्ड कहता है कि शायद जो भी you know relationship में आप अभी हैं उनके साथ बाहर निकलना आपके लिए बहुत मुश्किल रहेगा। यहाँ पे कैसेट का कार्ड आउटडेटेड थिंकिंग की बात करता है, कहीं you know replaying events की बात करता है, बार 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 वही चीज़ आपके माइंड में रिवाइंड हो सकती है। और सिडक्शन का कार्ड कहता है कि या तो वो बहुत बहला फुसला के फिजिकल इंटीमेसी आपके साथ चाह रहे हैं या फिर आप उनके बहलावे फुसलावे में आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत क्लियरली मैं आपको बता दूँ कि ही और she is not the one, ये वो नहीं है जिनके साथ आप अपनी पूरी you know ज़िंदगी बिताना चाहेंगे या फिर जिनके साथ आपकी आगे चल के मैरिज होगी या एक soulmate कनेक्शन आप महसूस करेंगे, अभी जो भी आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे the hierophant reverse का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि मैरिज नहीं होती हुई दिख रही है, सोसाइटी, रिलीजन या फिर जो भी घर के बड़े हैं उनकी तरफ से भी काफ़ी एक अपोजिशन, काफ़ी एक you know issues आप फेस कर सकते हैं। यानी कि वो भी इस चीज़ के लिए आपको मना करेंगे, वो भी इनके साथ आगे बढ़ने के लिए आपको मना करेंगे। नहीं तो सोसाइटी, रिलीजन से तो एक ऑपोजिशन आपको मिलता हुआ दिख रहा है, उनकी तरफ से एक मना होती हुई दिख रही है या फिर रुकावटें रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे क्लियरिंग द वे का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि अगर आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, आप अपने फ्यूचर स्पाउस को मिलना चाहते हैं, आप उस इंसान से मिलना चाहते हैं जिससे कि एक soulmate कनेक्ट आप महसूस करें, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी रुकावटें हैं उनको आप क्लियर करें। और देखिए रुकावटें सबके लिए डिफ़र करेंगी, लेकिन मुझे लगता है कि सबसे बड़ी रुकावट होती है हमारे थॉट्स, या फिर मैं कहूँगी हमारे नेगेटिव थॉट्स, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम और ये जो इमोशंस होती हैं, फीलिंग्स होती हैं जो हमें होल्ड बैक करती हैं, आगे नहीं बढ़ने देती हैं, ये सबसे बड़ी अगेन मैं कहूँगी रुकावटें होती हैं। तो इनको क्लियर करके एक क्लैरिटी लेकर आना, आगे बढ़ना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर से अगर आप अपने फ्यूचर स्पाउस को मिलना चाहते हैं, और इनफैक्ट मैं ये भी नहीं कहूँगी फ्यूचर स्पाउस को मिलना चाहते हैं, आप उस इंसान को मिलना चाहते हैं जिनके साथ आप एक सोल कनेक्ट महसूस करें, जिनके साथ एक you know अच्छी लाइफ आप बिता पाएँ। तो ये था पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल टू यानी कि बेज एंड ब्राउन कैंडल को चूज़ किया है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं। अपने soulmate से, अपने फ्यूचर स्पाउस से आप अभी तक मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो सबसे पहले फ़िलहाल आपकी लाइफ में इसी से ही रिलेटेड क्या चल रहा है, क्या आपका माइंडसेट है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। फिर हम नियर फ्यूचर को देखेंगे और इन दोनों को ही कंबाइन करके मैं आपके you know question का या फिर you know आप अभी तक मिले हैं या नहीं मिले हैं इस चीज़ को बताऊंगी। तो देखिए हाल फिलहाल की अगर सिचुएशन देखें तो यहाँ पे डाइवर्सिटी एंड टॉकिंग के कार्ड्स मुझे सबसे पहले दिख रहे हैं। डाइवर्सिटी का कार्ड कहता है कि हो सकता है इसी से ही रिलेटेड आप अपने ऑप्शंस देख रहे थे, और टॉकिंग का कार्ड अगर हम लिटरली देखें तो आप you know लोगों से कनेक्ट कर रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे, और कहीं हो सकता है कि बहुत इस चीज़ को आप सीरियसली ले रहे थे। होता है ना कभी-कभी हम ऐसी एनर्जी में होते हैं कि we don't want to waste our time, हम सिर्फ अब उसी इंसान से कनेक्ट करना चाहते हैं जो हमारे soulmate हो या फिर जो हमारे फ्यूचर स्पाउस हो सकते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और इसी से ही रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी कि आप लोगों से कनेक्ट कर रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे, कहीं डीप डाउन एक सर्च, एक खोज अपने soulmate की या फिर वो इंसान जो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे या फिर राइट इंसान से कनेक्ट करने की एक चाह रह रही थी। एंड यहाँ पे देखिए king of wands and king of cups के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि या तो आप किसी एक ऐसे इंसान से भी मिले या फिर आपने कनेक्ट किया जो बहुत एंथुजियास्टिक, बहुत एक्साइटेड, बहुत बोल्ड, बहुत करेजियस थे, और कोई एक इंसान आपको ऐसा भी मिला जो बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल थे, या फिर हो सकता है कि कोई एक इंसान के अंदर ही ये दोनों क्वालिटीज़ थी जिससे आपने कनेक्ट किया और कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहे होंगे। यहाँ पे will, wisdom and mind का कार्ड कहता है कि आपने बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से, विजडम के साथ इस उनके साथ डीलिंग करी, बहुत एक you know आपने विल पावर भी रखी, डिटर्मिनेशन भी रखी, लेकिन कहीं या तो वो मेंटली रेडी नहीं थे या नहीं है, क्योंकि हम अभी की बात कर रहे हैं तो हो सकता है अभी वो मेंटली रेडी नहीं है रिलेशनशिप के लिए, या you know otherwise उनकी तरफ से आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला। यहाँ पे नॉट टुडे का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप लोगों के बीच में रह रहे हैं या फिर रह रहे थे, जिसको आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक डील नहीं करना चाह रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। नॉट टुडे का कार्ड सिंपली चीज़ों को अवॉइड करने की बात करता है, चीज़ों को इग्नोर करने की बात करता है। कितनी बारी होता है ना, कुछ चीज़ें हमें हर्ट कर रही होती हैं या फिर कुछ मैटर्स होते हैं जिन पे बहुत सीरियसली बैठ के हमें बातचीत करने की ज़रूरत होती है, उनको डिस्कस करने की ज़रूरत होती है। तो कहीं इसी कॉन्वर्सेशन को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अवॉइड कर रहे थे या फिर you know ignore कर रहे थे, उसको सामने से नहीं डील कर रहे थे। अगेन देखिए, नॉट टुडे का कार्ड अगर हम रीड करें तो इसमें लिखा हुआ है नॉट डीलिंग विद हर्ट। तो कहीं कुछ चीज़ें हो सकता है आपको हर्ट करें, कुछ चीज़ें हो सकता है उनको हर्ट करें, जिनको आप दोनों ने ही डील नहीं किया या फिर अगर ये अभी का सिनेरियो है तो नहीं डील कर रहे हैं। एंड यहाँ पर देखिए नॉट इनफ का कार्ड कहता है इसी वजह से एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन है। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो मुझे रिलेशनशिप में मिलना चाहिए या फिर जो मैं डिज़र्व करता हूँ, करती हूँ, वो नहीं मिल रहा है। एक you know satisfaction, एक हैप्पीनेस, एक जॉय वाली फीलिंग नहीं महसूस कर पा रहे हैं। यहाँ पर द ट्रेजर का कार्ड कहता है कि आपकी इमोशंस का, फीलिंग्स का या फिर आपके सेंटिमेंट्स का एक नुकसान हो रहा है। देखिए ट्रेजर का कार्ड लॉस की बात करता है, क्योंकि हम रिलेशनशिप में अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स ही इन्वेस्ट करते हैं, इसलिए मैंने कहा कि उनका नुकसान you know हो रहा है, ऐसा आप महसूस कर सकते हैं। और इसीलिए यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आप मूव ऑन करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो देखिए फिलहाल की सिचुएशन अगर मैं बताऊं, या तो आपकी लाइफ में कोई एक इंसान है या फिर एक दो इंसान है जिनसे आप इसी मंशा के साथ, इसी इंटेंशन के साथ कनेक्ट कर रहे हैं कि भाई मुझे ना अब टाइम नहीं वेस्ट करना है, अपने फ्यूचर स्पाउस से कनेक्ट करना है या फिर उस इंसान से कनेक्ट करना है जो मेरे soulmate हों। या कोई एक इंसान हो सकता है जिनसे आपकी बातचीत हो रही है और उसके अंदर ये दोनों क्वालिटीज़ हैं, बहुत इमोशनल हैं, बहुत एंथुजियास्टिक, बहुत एक्साइटेड हैं, एक्साइटेड रहते हैं चीज़ों को लेकर। या अगेन you know अलग अलग दो या दो से ज़्यादा इंसान हैं जिनसे आप अगेन मैं कहूँगी ना वेरी पॉजिटिव मैनर कनेक्ट कर रहे हैं, लेकिन आपको वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है, आपको वो एक हैप्पीनेस नहीं मिल रही है। जो भी चीज़ें डील करने की ज़रूरत है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं डील कर पा रहे हैं और हो सकता है आप बहुत परेशान हो रहे हैं क्योंकि आपने साम दाम दंड भेद सब कुछ लगा लिया, लेकिन आपको वो आउटकम, वो एक रिजल्ट नहीं मिल रहा है जो आप चाह रहे हैं।
या फिर जो आप डिज़र्व करते हैं, और इसीलिए आप मूव ऑन कर रहे हैं इन्हीं सब चीज़ों से। अब देखते हैं फ्यूचर में क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे फ्यूचर के लिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the king of keys and the king of scrolls. Again देखिए ये दोनों ही किंग के कार्ड्स हैं, तो अगर आप मेल हैं फीमेल हो सकती हैं, और अगर आप फीमेल हैं तो मेल हो सकते हैं। और यहाँ पे भी देखिए दो इंसानों की बात करता है। दो इंसान जब आते हैं तो हम कहते हैं या तो लिटरली दो हैं या दो से ज़्यादा हैं जिनसे आप कनेक्ट करें, या फिर एक ही इंसान है जिनके अंदर ये क्वालिटीज़ हैं। तो यहाँ पे देखिए किंग ऑफ स्क्रॉल्स का कार्ड बहुत एक पढ़े लिखे इंसान की, वेल वर्स्ड इंसान की बात करता है, बहुत नॉलेजेबल इंसान की बात करता है। और किंग ऑफ कीज़ का कार्ड बहुत एक वेल्दी, मनी पैसे से रिलेटेड, बहुत एक you know secure stable इंसान की बात करता है, यानी कि जो बहुत वेल्दी हैं अगेन, या फिर जो फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग हैं। तो यहाँ पर दो लोग भी हो सकते हैं या फिर एक ही इंसान हो सकता है जो बहुत एजुकेटेड भी हैं, और एजुकेटेड नहीं है तो बहुत एक विजडम है, लॉजिकली चीज़ों को डील करते हैं, या you know उनको काफ़ी नॉलेज है और वो वेल ऑफ भी हैं। ऐसे इंसान से आप कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जो इंसान से आप कनेक्ट करेंगे, टेम्परेंस का कार्ड कहता है कि आपकी लाइफ में एक बैलेंस लेकर आएगा, आपकी लाइफ में एक पीस, एक सुकून लेकर आएगा। और यहाँ पे देखिए soulmate का भी कार्ड है, तो बहुत ही क्लियरली यहाँ पर कार्ड्स कह रहे हैं कि अभी जो भी इंसान आपकी लाइफ में है वो कहीं वो इंसान नहीं है जो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे, या फिर you know जिनको आपको अपना फ्यूचर स्पाउस चूज़ करना चाहिए, या you know आपके soulmate हैं। तो you know near future में यहाँ पे डेफिनेटली आप किसी से मिलेंगे जो आपके soulmate भी होंगे और जिनको आप अपना फ्यूचर स्पाउस भी चूज़ कर सकते हैं, या फिर वो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे। क्योंकि यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि ये जो इंसान से आप नियर फ्यूचर में मिलेंगे वो एक बैलेंस आपकी लाइफ में लेकर आएगा, वो एक सुकून आपकी लाइफ में लेकर आएगा। और हो सकता है कि जब आप उनको मिलें तो बहुत एक you know आप ख्यालों की दुनिया में खो जाएं, आप बहुत ख्वाब देखने लगें, आप बहुत एक विजन क्रिएट करने लगें, जो कि बहुत अच्छी बात भी है। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें कि प्रैक्टिकल रियलिस्टिक भी ज़रूर रहें। और यहाँ पे स्नेक का कार्ड कहता है कि उनसे मिलेंगे तो चीज़ें आगे बढ़ना इतना आसान नहीं होगा, यानी कि कुछ चैलेंजेस, कुछ मसले ज़रूर रह सकते हैं। और कहीं देखिए यहाँ पे बोट एंड द म्यूज़ के कार्ड कहते हैं कि अगर आप इन चैलेंजेस को पॉजिटिवली डील कर लेंगे, घबराएंगे नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना, हमारा जो पास्ट होता है वो हमें कहीं आगे नहीं बढ़ने देता है, क्योंकि पास्ट में हम गलत लोगों से कनेक्ट करे हुए होते हैं तो हम फ्यूचर में जो भी लोग हमसे कनेक्ट करते हैं उनको भी डाउट करने लगते हैं, उनको भी उन, उसी चश्मे से देखना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए बोट एंड म्यूज़ के कार्ड कहते हैं कि अगर आप इनके साथ आगे बढ़ते हैं तो बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आप अपनी लाइफ में लेकर आएंगे। म्यूज का कार्ड एक you know आनंद की बात करता है, एक बहुत ही अमेजिंग या फिर बहुत ही ब्यूटीफुल अगेन मैं कहूँगी एनर्जीज की बात करता है। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो इसमें पिंक कलर के फ्लावर्स हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल एम्बियंस है। तो इस तरीके की आपकी लाइफ रहेगी। देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि लाइफ में कुछ चैलेंजेस आगे चलकर नहीं होंगे, ये ज़िंदगी है, लाइफ इज़ ऑल अबाउट खट्टा मीठा, good and bad. But broader level के लिए अगर आप देखें तो ही और she will be the one जो आप डिज़र्व करते हैं या फिर जो आप चाह रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का भी कार्ड कहता है कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि आप ओपन अप हों। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि पास्ट के एक्सपीरियंसेस की वजह से अगर आपने खुद को ब्लॉक किया, आपने उनको नहीं एक्सप्लोर किया, आपने उनको एक चांस नहीं दिया, तो फिर you know आप इस कनेक्शन को ब्लॉक करेंगे और फ्यूचर में आगे चल के आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं कि भाई उस टाइम हमें चांस मिला था, हमने उसको नहीं लिया। तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि आप ज़रूर नियर फ्यूचर में उस इंसान से मिलेंगे जो आपके soulmate होंगे या फिर जो आपके वाकई में फ्यूचर स्पाउस होने चाहिए। लेकिन आपने अपने आप को ओपन अप करना है, आपने ओपन टू रिसीविंग रहना है। और यहाँ पे देखिए seven of wands and action के कार्ड्स एक्चुअली में सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं और जब you know एक ही मीनिंग के दो कार्ड्स आते हैं तो बहुत स्ट्रांगली आपके लिए मैसेज होता है कि आप गिव अप नहीं करें, आप will power determination रखें, क्योंकि पीछे आपने बहुत will power रखी है, विजडम के साथ चीज़ों को डील किया, आपने बहुत लॉजिकली भी चीज़ों को डील किया, आपने गिव अप नहीं किया, लेकिन आपको वो आउटकम नहीं मिला। यहाँ पे ट्रेजर का कार्ड कहता है आप बहुत परेशान हुए, मायूस हुए और हो सकता है आपने कहीं ना कहीं डीपर लेवल के लिए गिव अप कर दिया है कि भाई अब तो ये पॉसिबल ही नहीं है, आपने हार मान ली है। लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कह रहे हैं कि नियर फ्यूचर में डेफिनेटली आप मिलेंगे। और देखिए again seven of keys and seven of wands के कार्ड आपके लिए सेम मैसेज दे रहे हैं कि आपने गिव अप नहीं करना है, आपने जो भी चैलेंजेस आएंगे उनको अपफ्रंट होके डील करना है। और अगर आप एक्स्ट्रा एफर्ट लेंगे, एक्स्ट्रा एफर्ट तो नहीं मैं कहूँगी कि रिलेशनशिप में लेना चाहिए, बट एक्स्ट्रा एफर्ट लेंगे खुद को ओपन अप करने के लिए, खुद को पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में करने के लिए। और देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जो सबसे बड़ा ब्लॉकेज, सबसे बड़ा हर्डल, सबसे बड़ी रुकावट होती है वो हमारे थॉट्स होते हैं, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं, हमारे पास्ट के नेगेटिव एक्सपीरियंसेस होते हैं। अगर हम इनसे फाइट कर लें तो ज़िंदगी की कोई भी ऐसी जंग, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसे हम हासिल नहीं कर पाएंगे या फिर जीत नहीं पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें and very soon you will be meeting with the one, जो आपके soulmate हो सकते हैं, जो आपके एक्चुअली में फ्यूचर स्पाउस होने चाहिए।
तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पाइल थ्री यानी कि जिनी के लैम्प को चूज़ किया है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं। Have you met the one, यानी कि आप अपने फ्यूचर स्पाउस या soulmate को क्या मिल चुके हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अभी हाल फिलहाल आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, इसी से ही रिलेटेड चीज़ें आगे कैसी रहेंगी, और फिर जो भी हमारा टॉपिक है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, यानी कि आप मिल चुके हैं या नहीं। तो देखिए फ़िलहाल के बारे में अगर देखें तो यहाँ पर two of cups and the lovers reverse के कार्ड्स कहते हैं कि अभी किसी के साथ आप रिलेशनशिप में हैं और कहीं बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट, बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आप महसूस कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए द लवर्स रिवर्स का कार्ड कहीं twinflame soulmate की बात करता है और ऐसा ही आप भी उनके लिए महसूस कर रहे हैं। एंड कहीं देखिए जब भी, भी आप उनसे मिले या फिर अभी भी विशेस फुलफिल्ड का कार्ड कहता है, आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि बस आपकी ना मनोकामना पूरी हो गई, आपकी वो एक विश राइट पर्सन से मिलने की या फिर राइट पार्टनर के मिलने की पूरी हो गई। इनसे अच्छा कोई और इंसान हो नहीं सकता है, इनके बगैर किसी के साथ आप अच्छा फील नहीं करेंगे। यानी कि फिर से मैं कहूँगी आपकी वो विश जो भी पार्टनर को लेकर थी या फिर फ्यूचर स्पाउस को लेकर थी वो पूरी हो गई है। और एडिक्शन का कार्ड कहता है कि बहुत एक आदत आपको उनकी या फिर उनको आपकी पड़ गई है। एंड कहीं देखिए यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि हाल फिलहाल हो सकता है कि कोई या तो तीसरा इंसान आपकी रिलेशनशिप में आया है, ये तीसरा इंसान कोई भी हो सकता है। कुछ के लिए आपका कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है, कुछ के लिए उनका यानी कि आपके पार्टनर का कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है, कुछ के लिए देखिए कोई फ्रेंड कोलीग हो सकता है, कुछ के लिए रोमांटिक ट्रायंगल भी रह सकता है। तो किसी तीसरे इंसान की इन्वॉल्वमेंट या इंटरफेरेंस अभी हाल फिलहाल रहती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि मनी, पैसा, फाइनेंसेस पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फोकस कर रहे हैं या फिर इससे रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं, या फिर you know आप दोनों हो सकता है एक दूसरे से बात कर रहे हों कि फाइनेंशियली एक बारी अच्छे से सेटल हो जाएं, फिर ची-, फिर चीज़ों को आगे लेकर जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए द बुद्धा प्रिपेयर्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप लोगों के रिलेशनशिप में एक पॉज आया है और कहीं you know किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं, और ये सबके लिए डिफ़र करेगा। लेकिन कहीं देखिए फिर से कहूँगी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आ जाए उसके बाद चीज़ों को आगे लेकर जाएं, या फिर जो तीसरा इंसान आया है, तीसरी कोई चीज़ की इन्वॉल्वमेंट है वो सॉर्ट आउट हो जाए, उसका वेट कर रहे हैं।
तो अभी देखते हैं कि फ्यूचर में इससे रिलेटेड क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए two of wands, three of swords reverse and the tower reverse के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी इश्यूज, मसले जिनके साथ भी अभी आप रिलेशनशिप में हैं उनके साथ रहते हुए दिख रहे हैं। थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड देखिए बहुत ही क्लियरली एक तकलीफ होने की बात करता है, एक हर्ट फीलिंग होने की बात करता है और फिर से कहूँगी ये कार्ड कहीं थर्ड पार्टी की भी बात करता है। और मैंने काफ़ी बारी आप लोगों को वीडियोज़ में कहा है कि थर्ड पार्टी हमेशा रोमांटिक ट्रायंगल नहीं होता, कोई भी इंसान आप दोनों के बीच में आता है, आपका फैमिली मेम्बर, उनका फैमिली मेम्बर या फिर कोई भी और इंसान होता है, वो भी थर्ड पार्टी होता है। और रोमांटिक ट्रायंगल तो देखिए थर्ड पार्टी या फिर थर्ड पार्टी वाली एनर्जीज होती ही हैं। तो कहीं ये जो अभी-अभी इंसान कोई आपके रिलेशनशिप में आया, जो कि हमने थ्री ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में देखा, हो सकता है कि अभी you know आप लोग नहीं इस चीज़ को एहसास कर पा रहे हैं, आप लोग नहीं इस चीज़ को देख पा रहे हैं कि ये जो तीसरा इंसान है इसकी वजह से फ्यूचर में इश्यूज, मसले रह सकते हैं। यहाँ पे देखिए three of swords and tower reverse के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि जो भी, फिर से मैं कहूँगी, अभी तीसरा इंसान का हल्के हल्के एक you know entry हो रही है, इसकी वजह से या कोई और भी रीज़न हो सकता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो बहुत स्पेसिफिकली मैं आपको नहीं कह सकती हूँ, बट एक हर्ट, एक तकलीफ़, एक सफोकेशन, एक you know problem आगे चलकर रह सकती है। और देखिए कार्ड्स गाइडेंस के लिए होते हैं। अभी ही अगर आप राइट एक्शंस लेते हैं या फिर कुछ भी आपको ठीक नहीं लगता है उसके लिए स्टैंड्स लेते हैं तो आप इस चीज़ को अवॉइड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कैजुअल रहे, केयर फ्री रहे, अपने लिए स्टैंड नहीं लिए, आपने ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किया, आपने ज़्यादा एडजस्ट किया, और फिर से मैं कहूँगी जो चीज़ें आपको ठीक नहीं लग रही हैं उनके लिए आपने नहीं अपने पार्टनर को कम्युनिकेट किया, तो आगे चलकर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हार्ट विद अ की का कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा एक प्यार मोहब्बत अपने पार्टनर के लिए महसूस करेंगे, लेकिन साथ ही साथ आप स्टक भी फील कर सकते हैं, क्योंकि you know जो भी सिचुएशन आगे रहेगी उसमें आपके लिए डिसीजन लेना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। कॉफिन का कार्ड कहीं चीज़ों को किसी लेवल पे एंड करने की भी बात करता है और हो सकता है कि ऐसी सिचुएशन में आप आएँ जहाँ पे आपको ऐसा लगे कि भाई आगे नहीं बढ़ा जा सकता है और आप कहीं चीज़ों को नहीं एंड कर पा रहे हैं। यहाँ पे ऑटसम एंड हिलेरियन के कार्ड्स कहते हैं जो भी सिचुएशन होगी आपके लिए सपोर्ट अवेलेबल होगा। आपके एंजल्स, जिन गॉड को आप मानते हैं, आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस आपको बहुत सपोर्ट करेंगे, आपके साथ रहेंगे। एंड कहीं देखिए twinflame का कार्ड कहता है कि एक twinflame वाली एनर्जीज भी आप उनके साथ महसूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हो सकता है कि ये इंसान आपके twinflame हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि अभी कुछ भी चीज़ें अगर ठीक नहीं हैं प्लीज़ उनको इग्नोर ना करें, प्लीज़ you know चीज़ों को कैजुअली ना लें, और अपने लिए स्टैंड लें, जो चीज़ ठीक नहीं लग रही है उसको ज़रूर कम्युनिकेट करें, क्योंकि इंग्लिश में एक कहावत है stitch in time saves nine. जब you know जैसे ही चीज़ें इस तरीके की शुरू होती हैं हम उसी टाइम पे उनको डील कर लेते हैं तो फिर उनको you know negative direction में जाने से हम रोक लेते हैं। तो अगर अभी आपने एक्शन ले लिया इसी से ही रिलेटेड तो आप चीज़ों को बेटर कर पाएंगे, अगर नहीं लिया तो फिर आगे चल के आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। और यहाँ पे देखिए आंसर का कार्ड भी the lookout की बात करता है। I don't know इस कार्ड को कितना आप देख पा रहे हैं, जहाज है और जहाज में आग लगी हुई है, तो ये कार्ड भी कहीं कॉशियस होने की बात करता है, कॉन्शियस होने की बात करता है। आपके सवाल का जवाब है यस, ये आपके twinflame है, फ्यूचर स्पाउस नहीं होते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए twinflame का एक कॉन्सेप्ट जो मैंने कभी पढ़ा था कि आप और वो एक ही you know soul के पार्ट होते हैं और आप लोग कभी मिलते नहीं हैं, तो इस तरीके की एक एनर्जीज रह सकती हैं। फिलहाल के लिए कार्ड्स आपको यही एक मैसेज दे रहे हैं कि आप कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें और थोड़ा सा ख्याल रखें। यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बिल्कुल भी इमेच्योर तरीके से चीज़ों को ना डील करें, मैच्योरिटी के साथ सोच समझ के चीज़ों को डील करें, जोश में होश ना खोएं, क्योंकि पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड you know इसी एनर्जीज को डिपिक्ट करता है जहाँ पे हम इतने एंथुजियास्टिक हो जाते हैं या फिर इतने जोश में आ जाते हैं कि हम होश खो देते हैं, राइट डिसीजंस, राइट एक्शन नहीं लेते और फिर परेशान होते हैं। तो देखिए फिर से कहूँगी, आपके सवाल का जवाब या फिर टॉपिक का जो एक आंसर है आपके लिए, यस आपके twinflame हैं, लेकिन इनके साथ चीज़ें नियर फ्यूचर में ठीक नहीं रहती हुई दिख रही हैं। थोड़े से चैलेंजेस हो सकते हैं, थोड़े से इश्यूज हो सकते हैं जिनको आप अवॉइड कर सकते हैं अभी राइट एक्शन इनिशिएटिव्स लेकर। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवाल का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।